Hi viewers, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे बहुत ही सुंदर सा और यूनिक सा Knitting pattern. इस डिज़ाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। इसे आप लेडीज़ कार्डिगन में, लेडीज़ जैकेट में, लेडीज़ शर्ट में, गर्ल्स टॉप में, बच्चों के स्वेटर में अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए आगे की साइड से ये इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए जो फंदे चाहिए होंगे वो आठ के मल्टीपल से होंगे, यानी कि आठ फंदे, आठ फंदे, आठ फंदे लेते हुए जाएंगे, प्लस तीन फंदे एक्स्ट्रा रखेंगे, एक फंदा साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए और दो फंदे एज स्टिच के लिए होंगे। और ये जो डिज़ाइन है ये दस रॉ का डिज़ाइन है। तो चलिए फ्रेंड बनाते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर उन्नीस फंदे लिए हैं, सोलह फंदे आठ के मल्टीपल्स लिए हैं, यानी कि दो बार आठ आठ फंदे लिए हैं तो सोलह फंदे हो गए, प्लस तीन फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं, एक फंदा साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए सत्रह फंदे, दो फंदे स्टिच के लिए उन्नीस फंदे और नीचे से बेस देने के लिए दो रॉ उल्टे फंदों के साथ बुनकर निकाली है। तो चलिए बनाते हैं पहली रॉ सीधी साइड। एज स्टिच स्लिप करेंगे, यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, धागा आगे करेंगे, अब एक फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा। ये देखिए यही दो फंदों का पैटर्न बार बार रिपीट करेंगे, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, धागा आगे, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा। लास्ट में दो फंदे बचेंगे, एक फंदा उल्टा, स्टिच सीधा। पहली रॉ कंप्लीट हो गई है। दूसरी रॉ है wrong side, stitch slip करेंगे। अब देखिए इस रॉ में ये सीधा फंदा है, सीधे फंदे के ऊपर उल्टा फंदा बनाएंगे और उल्टे फंदे के ऊपर सीधा फंदा बनाएंगे। तो देखिए जैसे हमने फर्स्ट रॉ में बनाया था, पहले उल्टा फंदा फिर सीधा फंदा, सीधे फंदे के ऊपर उल्टा फंदा, उल्टे फंदे के ऊपर सीधा फंदा। तो देखिए एक फंदा उल्टा, एक सीधा। तो यही पैटर्न बार बार रिपीट करेंगे, एक उल्टा एक सीधा, धागा आगे, एक फंदा उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, एक फंदा सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा, उल्टा। एज स्टिच उल्टा बना लेंगे। तो दूसरी रॉ कंप्लीट हो गई है। अब देखिए तीसरी रॉ सीधी साइड फिर से फर्स्ट रॉ की तरह ही बुनेंगे। तो देखिए इस पैटर्न को साबूदाना पैटर्न बोलते हैं। तो इसे आ, इस पैटर्न को आप बॉर्डर में भी यूज़ कर सकते हैं। अगर नीचे से बॉर्डर बनाना चाहें तो इस पैटर्न का आप बना सकते हैं। तो बहुत ही प्रिटी लगता है नीचे से ये बॉर्डर बनकर। तो देखिए अब तीसरी रॉ सीधी साइड एज स्टिच स्लिप करेंगे, फिर से पहली रॉ की तरह ही बुनेंगे। ये देखिए ये सीधा फंदा है, इसके ऊपर उल्टा फंदा, उल्टे फंदे के ऊपर सीधा फंदा, एक फंदा उल्टा, एक सीधा। ये देखिए एक उल्टा एक सीधा। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे, एक फंदा उल्टा, एक सीधा, उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा। लास्ट में दो फंदे हैं, एक फंदा उल्टा, एज स्टिच सीधा। तीसरी रॉ कंप्लीट हो गई है। चौथी रॉ है रॉन्ग साइड, सीधे फंदे, ये देखिए सीधे फंदे के ऊपर उल्टा फंदा, उल्टे फंदे के ऊपर सीधा फंदा, एक फंदा उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा।
उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा, उल्टा, एस स्टिच उल्टा। तो देखिए चार रो कंप्लीट हो गई है। ये देखिए ये सेम ही हमने बनाई है चार रो। अब देखिए पांचवी रो है और सीधी साइड है। एस टी स्लिप करेंगे, यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे। ये देखिए यहाँ पर हमने एक फंदा सीधा बुना, जाई डाली, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, तीन फंदे सीधे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाई डाली। ये आठ फंदों का पैटर्न है। देखिए दो, चार, छः, आठ। फिर से इस पैटर्न को बार बार रिपीट करते जाएंगे। तो देखिए एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे। तो देखिए एस टी छोड़कर यहाँ तक हमारे दो पैटर्न कंप्लीट हो गए हैं। लास्ट में दो फंदे बचेंगे, एक फंदा सीधा, एस टी सीधा बना लेंगे। तो पांचवी रो कंप्लीट हो गई है। छठी रो है रॉन्ग साइड। इस रो में सभी फंदे उल्टे उल्टे बना लेंगे। एस स्टिच उल्टा बनाएंगे। सातवीं रो है और सीधी साइड है। एस टी स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा। ये देखिए यहाँ पर हमने दो फंदे सीधे बुने, जाई डाली, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाई डाली, एक फंदा सीधा। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे। तो देखिए दो फंदे सीधे, एक, दो, जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा। लास्ट में दो फंदे हैं, एक फंदा सीधा ए स्टिच सीधा बना लेंगे। तो देखिए सातवीं रो कंप्लीट हो गई है। आठवीं रो है रॉन्ग साइड, सभी फंदे उल्टे उल्टे बनाएंगे। नौवीं रो है और सीधी साइड है, एज it स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, तीन फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो तीन, जाई डालेंगे, तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा स्लिप किया हुआ फंदा ऊपर से पास करेंगे, जाई डालेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो। ये देखिए यहाँ पर हमने तीन फंदे सीधे बुने, जाई डाली, तीन फंदों का एक फंदा, जाई डाली, दो फंदे सीधे। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे तो देखिए तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, जाई डालेंगे, तीन फंदों का एक फंदा, एक फंदा स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा स्लिप किया फंदा ऊपर से पास करेंगे, जाई डालेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, लास्ट में दो फंदे हैं, एक फंदा सीधा, ए स्टिच सीधा बना लेंगे। तो देखिए नौवीं रो कंप्लीट हो गई है। दसवीं रो है रॉन्ग साइड, सभी फंदे उल्टे उल्टे बना लेंगे। तो देखिए दसवीं रो कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे और ऐसे ही बार बार इसकी one to ten row repeat करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकती हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारा पैटर्न अच्छा लगा तो हमारे चैनल को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो मिलते हैं ऐसे ही और नए नए पैटर्न के साथ। Till then bye bye friend.